पाठ चौदह, अशुद्धि शोधन, Error Correction. Hindi एक ऐसी भाषा है जिसमें जैसा बोला जाता है वैसा ही लिखा जाता है। कभी-कभी अशुद्ध उच्चारण ही अशुद्ध लेखन का कारण बनता है। यदि हम भिखारी को भिखारी उच्चारित करते हैं तो उसका लेखन भी भिखारी के रूप में ही करेंगे। अतः शुद्ध उच्चारण ही शुद्ध लेखन का मंत्र है। अशुद्धियां दो प्रकार की होती हैं। एक, वर्तनी की अशुद्धियां, दो, वाक्यों की अशुद्धियां। वर्तनी की अशुद्धियां। अशुद्ध शब्द, शुद्ध शब्द। आवाज, आवाज, आसमान, आसमान, आधीन, अधीन, उन्नति, उन्नति, आयु, आयु, ऊंचा, ऊंचा, क्योंकि, क्योंकि, ज्ञान, ज्ञान, कवि, कवि, कृपया, कृपया, आलोक, आलोक, आवश्यक, आवश्यक, आंख, आंख, उज्जवल, उज्जवल, स्कूल, स्कूल, नाराज, नाराज, तिथि, तिथि, नमस्कार, नमस्कार, परमात्मा, परमात्मा, अध्ययन, अध्ययन, संसारिक, सांसारिक, नलायक, नालायक, आशीर्वाद, आशीर्वाद, वहाँ, वहाँ, ऋण, ऋण, प्रभु, प्रभु, सुशोभित, सुशोभित, भूमि, भूमि, कृतघ्न, कृतघ्न, साप्ताहिक, साप्ताहिक, गुरु, गुरु, कंस, कंस, गुण, गुण, बीमार, बीमार, दावात, दवात, श्रृंगार, श्रृंगार, पृष्ठ, पृष्ठ, व्यक्ति, व्यक्ति। वाक्यों की अशुद्धियां, सर्वनाम संबंधी अशुद्धियां। हम पढ़ रहा हूँ, मैं पढ़ रहा हूँ। उसका मम्मी धार्मिक हैं, उसकी मम्मी धार्मिक हैं। वह कुछ बाहर गया था, वह कहीं बाहर गया था। दूध में कोई गिर गया, दूध में कुछ गिर गया। वाक्य क्रम की अशुद्धियां। राजू को काटकर फल दो, राजू को फल काट कर दो। है जाना को मीता आज कहीं, मीता को आज कहीं जाना है। क्रिया संबंधी अशुद्धियां। आपको क्या मांगता, आपको क्या चाहिए, फूल खिलता रहे हैं, फूल खिल रहे हैं। लिंग संबंधी अशुद्धियां। चूहा भाग गई, चूहिया भाग गई। दादा टहल रही हैं, दादी टहल रही हैं। वचन संबंधी अशुद्धियां। आंखों में आंसू आ गया, आंखों में आंसू आ गए। पानी बरस रहे हैं, पानी बरस रहा है।